मुंबई का फेमस वड़ा पाओ जिसे देखकर हर किसी का मन इसे खाने को होता है हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल वंदना खाना खजाना तो चलिए आज बनाते हैं मुंबई का फेमस वड़ा पाओ सबसे पहले वड़ा बनाने की तैयारी करते हैं के लिए गैस पर मैंने एक पेन चड़ा लिया इसमें एक चमच डालेंगे ओल गरम हो गया अब इसमें डालेंगे हरी मिर्श बारी कटी हरी मिर्श थोड़ा करी पत्ता और राई इन सब को थोड़ी रिद भुन लेंगे एकमस धनिया पावडर द्भिडर अद्ग एकमस जीरा पावडर नमक एकाडरिट के टेस्ट एकमस रेट चिली पावडर इन सब को अच्छे से मैक्स कर लेंगे अब इसमें डालेंगे बॉयल किये वे एक बॉल आलू ये लगबग हाप केजी आलू है अब इन आलू में मसालो को अच्छे से मिक्स करना है आलू को आप अपने हिसाब से और भी तीका बना सकते हैं यदि और मिर्चाप डालना चाहिए तो डाल सकते हैं या अमचूर अब इसे और भी चट पटा बनाने के लिए इसमें एक चमच डाल देंगे चाट मसाला और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इक बड़ी सी प्लेट में आलू को निकालकर रख देंगे ठंडा होने के लिए अब बड़े के लिए बैटर तयार करेंगे इसके लिए एक कब बेशन, आदा चमबश नमक, एक चमबश मिर्श पाउडर, वर फोर चमबश हल्वी, थोड़ा थोड़ा पानी डालके बैटर में त्यार करना है, इसमें कोई लम्स ना पढ़े, यह ध्यान रखना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, अब एक ठीक बैट बैटर मेरा त्यार हो गया, ऐसे ही होना चाहिए, यह जी आप बहुत जारा पतला बैटर बना देंगे, तो बड़ा अच्छे से इसमें कोट नहीं हो पाएगा, अब त्यार कर लेते हैं, बड़ा पाव के साथ खाने वाली स्पेसल चटनी, इसके लिए एक पैन में थोड़ अब इसमें डालेंगे वन फोट कप फाइट तिल, इसे भी थोड़ी दिर तक भून लेंगे, जब तक की तिल चटक ने लए गया तब तक इसे भून लेंगे, अब इसमें डालेंगे वन फोट चमच हीं, नारियल का बुरादा, चार चमच, एक चमच धनिया पावडर, दो चमच, फिरेट कस्मीरी मिर्श पाउडर, थोड़ा नमक, लगवखा आप चमच, और इन सब को मिलागा कि अच्छे से हमें भूनना है, लगए 30 सेकंड हम इसे भून लेंगे, अब यह अच्छे से भून गया है, तो इसे थंडा करके मिक्सी में डालके इसे अच्छे से पी लेंगे, इस तमी यह बिल्कुल थंडा हो गया है, तो थंडा होने पर ही आप इसे पीस है, अब चक्नी भी मेरी त्यार हो गई है, तो इसे एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख देंगे, अब चलते हैं, नेट्स प्रोसेस की तरफ, अब आलो थंडे हो गए हैं, इनको हातों से एक बार फिर से मसल लेंगे, और इनके बड़े बना लेंगे, जिस साइज के आपको बड़े बनाने हो, उस साइज के बड़े बना सकते हैं, तो सारे बड़े इकट्टा करके बना कर रख लेंगे, उसके बार इने फ्राइल करेंगे, तो सारे बड़े बना के मैंने रख लिए आप चलिए इने ट्राइल करते हैं अब एक बड़ा उठाएंगे उसको बेसंद का गोल जो मैंने बनाया है उसमें डिप कर देंगे और चम्मच की सहायता से इस पर हम बैटर डाल देंगे फोक और चम्मच की सहायता से आप इसे आसानी से ऐसे डिप कर लीजिए पर एक फोक में उठा के जिससे इस्ट्रा बैटर रोगन वो निकल जाएगा और ऑईल मेंने चड़ा दिया है गैस पर जो की अच्छा गरम हो गया है तो ऑईल में इसे हम डाल देंगे अब ऑईल में थ चीटे ना पड़ें तो सारे वड़े को यह करके एक बार में जितने अच्छे से फ्राई हो सके उठने बड़े इसमें डाल देना है अब थोड़ा थोड़ा तेल करके इसके उपर भी हमें डाल देना है जिससे कि यह उपर से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं अब फिर इस अब इसे पलट लेंगे और लाल होने तक दोनों साइट से इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे अब वड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसे एक चंदी में पहले हम निकाल लेंगे जिससे कि इसका extra oil जो होता है वो निकल जाएगा और बहुत ज़्यादा oily नहीं होंगे अब एक लेंगे तड़का पैंग इसमें थोड़ा सा oil डाल देंगे oil को थोड़ा गरम हो जाने देंगे फिर 5-6 मिर्चियों बीच में slit करके इसमें थोड़ा fry कर लेंगे चलिए बड़े पाव को सर्फ करते इसके लिए पाव लेंगे और जो बीच में जुड़ी होती है तो उनको पहले हम अलग-अलग कर लेंगे और थर पाव के बीच में एक कट लगा देंगे पूरा नहीं काटना है बस आधी दूर तक इसे हमें कट लगाना है अब पाव को बीच में से खोल लेंगे इस पर डालेंगे इस पेसल चटनी जो कि मैंने बड़ा पाव के लिए बनाई थी आप इस पर रखेंगे बड़ा उसके उपर रखेंगे एक हरी मिर्ची हरी मिर्ची जो मैंने फ्राई के थी ती थोड़ा सा नमक डाल लेंगे इसको आपसमें मिला लेंगे, पर लिटि हरी मिर्ची लग देंगे, इसको पर फिर से चटनी डालेंगे, ऑर इसे बं। कर देंगे, उपर से थोड़ा फुष कर देंगे, ऐसे ही सारे बड़े पाव को असेंबल कर लेंगे, अब आप इस पर घरिन चटनी भी लगा सकते हैं, तो पर मुझे तो यह ऐसे ही बहुत पसंद है, तो मैंसे ऐसे ही बनाते हूँ अब आपने देखा ना, कि बड़ा पाव बनाना कितना आसान है, जब भी आपका दिल चाहे, घर पे इसे आसानी से बना सकते हैं अब साइड में थोड़ा एश्ट्रा चट्नी भी सर्व कर देंगे और हरी मिर्ची भी, क्योंकि बहुत लोग एश्ट्रा चट्नी और हरी मिर्ची खाना पसंद करते हैं यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करिए और यदि मेरे चैनल को आप पहरे बार विजिट कर रहे हों या अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए साइट में जो बिल आइकन होता है उसे भी प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी आने वाली नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको तुरन मिल जाएगा मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाई